आइए Havells, इसके आने वाले हैं नतीजे आज, कैसे रहेंगे रिजल्ट, जरा अनुमान समझ लीजिए नूपुर से। नूपुर बताएं।
सर, फेस्टिव सीजन के बाद थोड़े अच्छे रहने की उम्मीद है। यहाँ पे नतीजे 10% से कंपनी की आय बढ़कर आ सकती है। करीबन 4,550 करोड़ के आसपास आपको आय आती हुई नजर आएगी। कामकाजी लेवल पे देखें तो 11% की ग्रोथ यहाँ पर भी लेके चल रहे हैं और मुनाफे में भी 13% की ग्रोथ इस क्वार्टर में आती हुई नजर आ सकती है। करीबन 321 करोड़ के आसपास मुनाफा आते हुए दिखेगा। मार्जिन पर रखनी है नजर क्योंकि मार्जिन्स बिल्कुल फ्लैट रहने की उम्मीद है। 10.3% के आसपास मार्जिन्स आते हुए दिखेंगे। फेस्टिव सीजन की वजह से जो ग्रोथ है वो आपको आते हुए दिखेगी। Cable and wire switch gear में करीबन 7 से 8% की ग्रोथ यहाँ पर लेके चल रहे हैं। लॉयड्स कारोबार में मजबूत ग्रोथ की उम्मीद है और प्राइसिंग एक्शन पर भी रहेगी न, रहेगा फोकस। वॉल्यूम्स में कमजोरी की वजह से मार्जिन सपाट में आते हुए आपको दिखेंगे। जो एड स्पेंड से हम लगातार देख रहे हैं कि कंज्यूमर कंपनीज अपने एड स्पेंड्स बढ़ा रही है, इसकी वजह से यहाँ पर भी आपको जो है कामकाजी लेवल पर मार्जिन बिल्कुल फ्लैट आते हुए नजर आ सकते हैं और एक्सपोर्ट्स मार्केट पर रहने वाली है नज़र। साथ ही साथ मैनेजमेंट की कमेंट्री रूम एसी डिमांड पर इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि आने वाले दो क्वार्टर्स सीजनली स्ट्रांग होते हैं एसी कारोबार के लिए। तो फ्लैट मार्जिन की उम्मीद है और 10% से आय इस बार बढ़कर आ सकती है।
ओके, तो ये है आपके लिए Havells. थोड़े मार्जिन फ्लैट ही रह सकते हैं, रेवेन्यू ग्रोथ पर हम फोकस करेंगे। इस काउंटर पर भी रखिएगा नजर। एक बार Havells के चार्ट पर भी राय ले लेते हैं, थोड़ा प्रेशर में इस समय दिख रहा है, सत्तर रुपए नीचे है। वागले साहब, एक बार Havells का चार्ट देखेंगे, सवा पांच परसेंट का कट तेरह सौ के लेवल पर।
दीपांशु, अब ब्रेकडाउन तो आया है, अगेन सपोर्ट लेवल के पास है, 1280 का सपोर्ट लेवल है, अभी 1304 है, तो बेचना तो बनता नहीं है। अगर वो ब्रेक हुआ तो फिर और नीचे जा सकता है, 1260, 1250 वो बॉटम बनना चाहिए।
ओके, तो यहाँ से भी तीस चालीस रुपए और नीचे अगर काउंटर जाता है तो वो एक बॉटम बन सकता है Havells के लिए। इस काउंटर पर रखिए नजर।